हलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे यूटूब चैनल टेक प्रो एस्वीबी में आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक ऐसा वीडियो जो आपको बताएगे कि जो भी JEE मेल सेशन टू के लिए अपियर होना चाहते हैं उनके लिए एक इंपोर्टन नोटिफिकेशन आज ही जारी हुआ है एंटी की वेबसाइट पर आप यहां पर देख रहे हैं यह है छे जुलाई का नोटिफ जो आज ही जारी हुआ यहां पर जिसमें यह क्लिरली मेंशन है आप यहां पर देख सकते हैं कि जिनको भी JEE सेशन टू के लिए अपियर होना है उनके लिए यहां पर एक इंपोर्ट रात 11 बज़े तक आप अपलाई कर सकते हैं और 9 जुलाई मतलब उसी दिन 11 बज़ कर 50 मिनट तक आप फाइनली सब्मिट कर सकते हैं पेइमेंट करके और यहां पर आप देख रहे हैं इसमें और भी कुछ इंफोर्मेशन है जो कि जिस पर्टिकुलर आइडी से यानि जिस आइडी से आपने session 1 का form भराता उसी application ID से आपको login करना है यहां पर आप देख रहे है application number password वही यूज करना है जो session 1 के लिए यूज किया था और यहां पर आपको जो भी चीजे select करनी है वो है आपका paper medium of examination और cts मतलब आप अगर कोई option change करना चाहते हैं तो वो सिर्फ आपको को चेंज करना है, otherwise वो default option वही लेगा जो आपने session 1 के लिए select किये थे, इसके पहले आप देख रहे हैं यहाँ पर 1 जुलाई को एक notice जारी हुआ था, तो भी opened after declaration of result, लेकिन ऐसा हुआ नहीं है, result declaration से पहले ही यहाँ पर window open हो चुकी है, जो आज से open है, आप application कर सकते हैं, आइए देखते हैं अभी application कैसे करना है, उसके लिए मैं आपको लेके चलूँगा, NTA की website पर, आइए अभी देखते हैं, session 2 के लिए apply कैसे करना है, इसके लिए आपको जाना है nta.ac.ini website पर, और यहाँ पर जाके आपको students tab में जाके देखना है, joint entrance examination, JEE, आपके सामने ये window open होगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 6 जुलाई का जो notice है, वो यहाँ पर भी यहाँ टॉप में आपिर हो रहा है, और यहाँ पर जाने के बाद यहाँ आपको नए page पर लेके जाएगा, यहाँ पर अल्डेड़ी JEE main session 2 का application form selected है, यहाँ पर आपको आपका application number और password डालना है, जो आपने इसके लिए भी किया था, session 1 के लिए सब particular से इंटर करने के बाद आप इस particular screen पर आएंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप किसके लिए apply कर सकते हैं, बी, बीटेक का अगर आपको JEE main देना है, तो आप यहाँ पर paper 1 और paper 2 यहाँ पर आपको required है, वहाँ पर पर टिकुलर check box, check करिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपका question paper का medium है, वो कौन सा चाहिए, वो आप यहाँ से select कर सकते हैं, generally English majority students का होगा, और यहाँ पर देख सकते हैं, आप जो भी choices आपने session 1 के लिए दी थी, जैसे कि नाशीक और अंगबाद, यह जो 3-4 cities हैं यहाँ पर, महाराश्चा सेट की, यह जो 4 cities, session 1 के लिए दी थी, वही session 1 की cities यहाँ पर by default appear होगी, अगर इसमें आप change नहीं करना चाहते हैं, तो ऐसे ही रखें और इसमें security pin, यहाँ पर security pin दिया हुआ है, यह enter करके आप submit कर दीजा, यह होने के बाद, आपको वो कुछ summary दिखाएगा, और उसके बाद payment करने के बाद, आपका session 2 का application form, submit करना है आपको, जैसे कि मैं पर करना हूँ, जिर security pin है, देखते हैं, यहाँ पर अगर मैं यही default रखो, और security pin एंटर करने के बाद, यह submit करने के बाद, वो आप से पूछेगा, कि review the following information carefully, जैसे कि आप जो भी information है, वो carefully review करने के बाद ही, आपको submit button प्रेस करना है, जैसे कि यहाँ पर देख रहे हैं, पे जाएगा, वो payment page पर और वहाँ पर payment होने के बाद, आपका application submit हो जाएगा, तो इस तरह से, मुझे उम्मीद है, यह वीडियो आपको जरूर हुपियों की साबित होगा, आप सभी का धन्यवाद यह वीडियो देखने के लिए,